नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Pyare with PC YouTube channel और मैं आपका दोस्त प्रीतम प्यारे। दोस्तों, अगर आपकी भी family ID में आप अकेले हैं या कोई ऐसी family ID है जिसमें केवल एक ही व्यक्ति है और उस family ID में जब प्रिंट पीपीपी फॉर्म स्टेप पर क्लिक किया जाता है तो उस family ID के अंदर यह मैसेज शो होता है, single member family is not allowed to upload the document. यानी जो सिंगल member की फैमिली है उसमें document अलाउ upload करने के लिए अलाउड नहीं है। यानी अब आप सिंगल member की जो फैमिली है उसमें document upload नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों, अगर आपकी एक member की family ID बनी हुई है और, और अगर आपने document upload कर रखा है या फिर अब आप दोबारा उसमें document upload करना चाहते हैं तो चलिए आपको बताते हैं कि उसे upload कैसे किया जा सकता है। दोस्तों, यह काम केवल जो लॉगिन आईडी है पीपीपी की यानी Parivar pehchan Patra की ऑपरेटर आईडी है उसी के माध्यम से किया जा सकता है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, download डाटा वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अपडेट फैमिली डाटा वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पर family ID फिल करनी है कस्टमर की। क्लिक फिल करने के बाद सर्च पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस family ID में केवल एक ही सदस्य है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस बॉक्स पर क्लिक करके आपको एक बार इसे ओपन करना होगा, फिर सेव कर देना है। ओपन करके यहाँ से आपको इसे सेव करना है। सेव करने के बाद आपको नीचे सबमिट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि family ID में केवल एक ही सदस्य है। दोस्तों इस family ID में अब जो प्रीवियस document upload है वो भी आप देख सकते हैं और यहाँ पर document भी upload कर सकते हैं। दोस्तों एक member की family ID में document upload करने का एकमात्र यही रास्ता है। अगर आपने पहले family ID बना रखी थी और उसमें जो document अब आप दोबारा upload करना चाहते हैं कोई करेक्शन करने के बाद, तो इस प्रकार आप करेक्शन करने के बाद उस जगह से यानी download डाटा वाले ऑप्शन से जो family ID प्रिंट है उसके अंदर upload कर सकते हैं और प्रीवियस upload document भी वहीं से आप देख सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको family ID से संबंधित और कोई समस्या है तो आप मुझे comment कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा और आपकी पूरी सहायता करूंगा। तो धन्यवाद दोस्तों, जय भारत, जय Haryana, जय जवान, जय किसान।